सो, जिस स्पीड से AI आगे बढ़ रहा है उसी स्पीड से हर इंडस्ट्री में ये डर फैल रहा है कि उनका काम या जॉब AI टेक ओवर कर लेंगे। But in my opinion AI हमारा काम ईजी ही करने वाले हैं। तुम लोगों ने शायद ये नोटिस नहीं किया होगा कि हम अपनी डेली लाइफ में इन AI से घिरे हुए हैं। फिर चाहे वो यूट्यूब पे कोई इंटरेस्टिंग वीडियो रिकमेंड होना हो या फिर तुम्हारे मूड के हिसाब से INSTAGRAM की फीड आना हो। और अगर मैं बात करूँ स्पेसिफिक वीडियो प्रोडक्शन इंडस्ट्री की, तो भाई AI बहुत ज़्यादा टाइम कंज्यूमिंग काम को बहुत ही कम समय में कर लेते हैं। This is why I bring you this video जिसमें मैं टॉप फाइव ai tools के बारे में बात करने वाला हूँ जो आपके काम को, आपके टास्क को बहुत ही कम टाइम में कंप्लीट कर देंगी। So let's begin with the video. तो बात करते हैं अपने नंबर वन AI की, वो है डाली। अब मुझे नहीं पता इसको प्रोनाउंस कैसे करना है।
DALL-E.
अब तुमने कई बार रील्स में ये AI वाली हाइपरलैप ज़रूर देखी होगी। वेल, ये AI वाली हाइपरलैप डाली से ही बनी है। चलते हैं अपने स्क्रीन पे और देखते हैं कि क्या है ये। अब जैसे तुम लोग ओपन करोगे, अपन को लॉगिन वॉगिन और साइन इन करने बोलेगा तो वो कर लेना। और ओपन करते साथ ऐसा ही कुछ इंटरफेस आता है जहाँ ये लिखा होता है अपलोड एन इमेज। तो मैं तुम लोगों को सीधा अपलोड करके दिखाता हूँ। जैसे ये एक एग्जाम्पल इमेज है जो मैंने बर्ड की ली है, स्किप क्रॉपिंग, यहाँ से मैं करता हूँ इसको ओके। अब ये बॉक्स देख रहे हो, ये बॉक्स वहाँ रखना है जहाँ हमको सब्जेक्ट को चेंज करना है और इस इरेज टूल से उस जगह को इरेज करना है जहाँ को हमें चेंज करना है। अब जैसे मैंने इसको इरेज कर दिया, ठीक है। नाउ अब मैं इस इरेज वाली जगह पे कुछ जनरेट करवाना चाहता हूँ, तो मैं लिखूंगा लेट्स से, तो मैं सर्च करता हूँ वाटरमेलन हेड। आप इसको करते हैं थोड़ा जनरेट। तो देखो ये कुछ ऐसी क्रिएटिव, ये वाटरमेलन हेड का, तो ऐसे ही तुम कुछ अपनी अपनी क्रिएटिविटी दिखा सकते हो इससे। अब हम बात करते हैं DEEP AI की। अब DEEP AI और डाली में डिफरेंस ये है कि डाली एक पर्टिकुलर एरिया के अराउंड कुछ इमेज अपन को रेंडर करके देता है। DEEP AI पूरा टेक्स्ट टू इमेज है, इसमें जो टेक्स्ट डालोगे उस हिसाब से अपन को इमेज मिलेगी। तो हम आ गए अपने इंटरफेस पे। साइन अप और लॉगिन तो इसमें भी बोलेगा तो वो कर लेना। ऐसा कुछ इंटरफेस होगा और ये हमारा प्रॉम्प्ट। तो चलते हैं अपने प्रॉम्प्ट में और कुछ टेक्स्ट इमेज बनाते हैं। तो मैं लिखा हूँ डांसिंग पैंडा, इसको करते हैं अपन जनरेट और अभी लेगा टाइम, तो देखते हैं अपन इसके रिजल्ट कैसे आते हैं। <laughs> ये आ गया भाई डांसिंग पांडा अपना नाचते हुए। ऐसे ही बहुत सारे रेफरेंस इमेज है जिसको तुम देख सकते हो और अपनी क्रिएटिविटी यहाँ दिखा सकते हो। अब चलते हैं अपने तीसरे AI पे और ये मेरा one of the favourite AI है, ये है SPECH ENHANCER। अगर आपकी कोई रॉ ऑडियो फुटेज है जैसे कि ये वाली,
कोई भी यूट्यूब की वीडियो जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है उसके पीछे उतनी ही मेहनत होती है, बट स्टिल वो VIDEO CREATOR बहुत ही कम टाइम में उस वीडियो को बनाता है।
उसको अगर आप प्रोसेस करेंगे तो ये कुछ ऐसी हो जाएगी। कोई भी यूट्यूब की वीडियो जो देखने में बहुत ही अच्छी लगती है उसके पीछे उतनी ही मेहनत होती है, बट स्टिल वो VIDEO CREATOR बहुत ही कम टाइम में उस वीडियो को बनाता है।
एक मेजर डिफरेंस देखने मिलता है, ये पूरी ही प्रोफेशनल बना देती है। आप चाहे अपने फ़ोन से रिकॉर्ड करो या माइक्रोफोन से, डजेंट मैटर, ये आपकी वॉइस को बहुत प्रोफेशनली पॉडकास्ट वॉइस बना देगी। अब आते हैं अपने चौथे टूल पे। चौथा टूल वैसे कोई AI नहीं है, बट ये बहुत हेल्पफुल है, इसका नाम है Milanote। अब Milanote एक कंटेंट राइटर वेबसाइट है जिसमें आप अपनी कंटेंट राइटिंग की माइंड मैपिंग कर सकते हो। अब माइंड मैपिंग मतलब क्या? माइंड मैपिंग मतलब आप टॉपिक से लेके क्या बोलना चाहते हो, उसके कितने पार्ट्स होने वाले हैं, वो सब। फॉर एग्जाम्पल मैंने अपनी इस वीडियो के लिए ये पूरा माइंड मैप बनाया है। लाइक टॉपिक क्या होना चाहिए, intro क्या है, intro के बाद टॉपिक्स कौन कौन से हैं, कौन कौन से टूल्स है जिसकी मैं बात करने वाला हूँ, उस टूल्स के बाद मैं क्या बोलने वाला हूँ, उसके बाद मैं क्या एग्जाम्पल देने वाला हूँ, ये सारी चीज़। और ये बहुत ईजी टू यूज़ हो जाती है क्योंकि आपके कम्युनिकेशन स्किल्स को भी बढ़ाती है, प्लस आपका कंटेंट कितने कम टाइम में कितना एंगेजिंग होने वाला होता है, या फिर कितने कम टाइम में आप एक कंटेंट को बहुत अमेजिंग बना सकते हो, ये पूरा काम आप Milanote से कर सकते हो। अब आते हैं हमारे फिफ्थ और लास्ट टूल पे, जो कि है REMOVE BG। अब ये बहुत सिंपल सी वेबसाइट है, बहुत सिंपल सा टूल है, बट ये बहुत यूजफुल टूल है जब आप किसी प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हो और आपको फॉर्मेट PNG में चाहिए। वो बहुत फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है कि हम फोटोशॉप में जाएं, वहां पे हम उसको करें, फिर फिर उसको बंद करें, फिर बार बार खोलें। एक दो इमेज के लिए ये चलता है, बट बार बार बहुत फ्रस्ट्रेटिंग हो जाता है। तो इसीलिए ये वेबसाइट बहुत यूजफुल होगी अगर आप PNG format में कोई काम करते हो। जैसे कि अब जैसे ही आप इस वेबसाइट पे जाएंगे, ऐसा ऐसे एक वेबसाइट दिखेगी। अगर मैं सिंपली यहाँ पे जाऊंगा अपलोड इमेज में और मैं कोई इमेज अपलोड कर लेता हूँ, let's say अपनी वही AI जनरेटेड डाली वाली, तो मैं कोई इमेज ले लेता हूँ, let's say ये वाली, और इसको मैं करता हूँ ओके। तो ये हो गई है अपलोड और इसकी बैकग्राउंड रिमूवल कुछ ऐसी दिखेगी। देखो कितना एक्यूरेट ये पूरा का पूरा बैकग्राउंड रिमूव कर सकती है और यहाँ से तुम लोग ये डाउनलोड कर सकते हो। तो सिंपली इसको अगर मैं डाउनलोड करूंगा तो ये है PNG format में। तो ये रहे मेरे कुछ पांच ऐसे टूल जो कि मेरे को बहुत हेल्पफुल किए हैं मेरे प्रोजेक्ट्स में और आपके प्रोजेक्ट्स में भी, आपके कंटेंट में भी बहुत हेल्पफुल रहेंगे। तो that's it for video. अगर तुम्हें इसका पार्ट टू चाहिए या फिर मैं और टूल्स बताऊं तो कमेंट में ज़रूर बताना, और मिलते हैं अगले वीडियो में। तब तक के लिए एडिट करते रहो।